हलो फ्रेंड जाहिंद हमारे यूट्यूब चैनल अर्विन चुरोसय में आप सभी भाई भाहन को स्वागत है तो दोस्तों आज बात करेंगे हम बिहार पुलीस क्योंकि सारे तक्रीवन सभी लड़के की नजर आज हर वार वेवसाइड पर है कब आएगा मेरा पीडियाफ कब आएगा रिजल्ट इस सब सारे बाते आज बताएंगे दोस्तों कि आज आएगा रिजल्ट या नहीं कंफर्म किलियर क्या होने वाला है इस वीडियो में इस वी लोगों को बता दे कि CSBC ने CSBC जो कि बिहार प्लिस चेन परिसर जो है बहुत बड़ी आप बदलाव कर दिया है जो कि इस बदलाव को हर एक लड़का हर एक लड़का लड़की जो भी जितने स्टुडेंट बिहार प्लिस का फॉरम फिलप किये हैं एक्जाम में सामिल हुए एक्जाम दिये हैं उन सभी भाइबानों को जानकारी होना बहुत ही जरूरी है कि आखिर CSBC ने क्या बदलाव कर दिया इस से पहले है CSBC ने अपना website जो पहले वाला था website को चेंज किया अब बहुत सारे भाइबन को पता नहीं होगा तो पहले वाला website खोल कर बैठ रहे होंगे खोल रहे होंगे तो यह उस website पर इस बार नहीं ड़लेगा रिजल्ट जो होगा आएगा नियू वाले website और नियू बिला website है क्या थोड़ा दिखाएं तो वेबसाइड जो है अपने तरह से सभी लोग को जनकारी दे दिया है जो कि अपना खुद को लेटर निकाल दिया और लेटर जो की वाइरल भी हो सकता है आप लोगों के पास नहीं पहुंचा होगा हम लोग के गुरूप में ह निकाल की उस लेटर में कौन सा वेबसाइड है एक पर देखाएं वेबसाइड तो यह वेबसाइड देखिए क्या है वेबसाइड है पहले CSBC बिहार गोवर्मेंट अभी का पहले था CSBC बिहार NIC अब एनध कि अस्थान तो गववर्मेंट कर दिया भी जब भी जो है बरतम करके लोग को सर्च करके देखेगा बताते हैं रिजल्ट के ऊपर और इस उसका कट ? मैं क्या कट आयगा रिजल्ट के साथ या नहीं तो इस से बात करते हैं रिजूल्ट-मार कट कटफ जारी करेंगा तो आप लोग को पता चलेगा सब की ऑवकात जितने यूटूबर कितना बताया थे कटफ और इसका जो है तालमेल मिलता है जुलता है और किसका नहीं मिलता है यह सब पता चलेगा आप लोग को इस बार फूरे अगर कुटन जारी कर दिया है रिजुल्ट के साथ तो बात रहे है रिजल्ट के लिए करके आज बिश्यवरी से सब भी लोगों की नजर रिजल्ट पर हैं यही नहीं यही नहीं हम लोग की नजर भी उसी पर आज दिन भर में कितने वार कहां कहां से नहीं फोन किये भाई क्या होगा क्या होगा अभी तक की खबर यही आ रहा है कि चांसे है आज है अगर नहीं हो जाए लेकिन अब तो साम तक तक हाएगा लेकिन पांच का टैम तो निकल गया अब देखिए आगे क्या होता अगर तो थीग ने तो कल थो परसो अगरेंटी ही देगा तो लग रहा है चंसे है कि आपको तो आया 28 नहीं आया तो 29 और 30 दो दिन के अंदर अगर आपका रिजल्ट आ गया तो ठीक है और नहीं तो फिर दोस्तों छट पुझा आप दिपावली आराम से मनाईए उसके बाद खुष खबरी सुनिए और बिल्कुल आपना बेवसाइट को बदल करके बहुत बड़े अपडेट दिया बहुत बड़े जनकारे दिया लगों के रिजल्ट के लिए क्या है आएगा आप रिजल्ट क्योंकि कर दिया जब वेवसाइट चेंज किया तो यह समझ आए कि उनकी जो है जो रिजल्ट बनाद बनता है वह सारा रिजल्ट किलियर हो गया बनके रेडी है और वहां पर आपका जो है पीडियफ लोड होगा तो आप यह से हैंड़ेट पर्षंट का स्यूर रही है कि आपका रि इन दिन में आपको दिखने को मिल गया तो असपस दिख जाएगा नहीं तो शट पुजा के बाद रिजल्ट एदम कन्फर्म आ जाएगा दोस्तों कोई अब इसमें नहीं है कि अब रिजल्ट में ज्यादा देरी होगा अब बस हम तो यहीं कहेंगे जो भी हमारे भायवान और नहीं कर रहे हैं अभी भी बाँबार का रहे हैं जो भी भायवान फिजिकल नहीं पूरा फोकस दीजिए है और फिर मिलते हैं आज का लाइब में कल तो लाइब हम नहीं आ पाएं क्योंकि दोनों वाई चले गए था ड्यूटी था और आज दिन में भी ड्यूटी था अभी साम में जस्ट आएं ड्यूटी से नाद वाकर फ्रेस हुए और उसके बाद वीडियो बना रहें तो आज इस वीडियो में इतना ही वीडियो को लंबा अग्दम नहीं ले जाएंगे आप लोग को बहुत बहुत मुले समय होता है तो फिर मिलते हैं जैसा ही किसी तरह की आपडेट आता उस आपडेट को ले करके जब तक कि हमें दे इजाज़ाद जय हिद जय भारत